Subscribe कीजिए Af study class चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज हम कक्षा आठ गणित की प्रश्नावली 11.3 का प्रश्न नंबर सात हल करेंगे। अगर आपको पीछे वाले क्वेश्चन के हल देखने हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको playlist का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप पीछे वाली वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए हम प्रश्न नंबर सात को हल करते हैं। तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को Subscribe कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। तो यहाँ पर हमें दिया गया है कि सात मीटर त्रिज्या और तीन मीटर ऊंचाई वाला एक बंद बेलनाकार टैंक किसी धातु की चादर से बना है। तो इसमें त्रिज्या दी गई है सात मीटर, ऊंचाई दी गई है तीन मीटर। तो एक बेलनाकार टैंक बना हुआ है। अब बेलनाकार देखिए, ये मैंने आकृति बना दी है बेलन के जैसी, तो ये बेलनाकार टैंक है और ये चारों तरफ से बंद है। तो उसे बनाने के लिए वांछित धातु की चादर की मात्रा ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये टैंक है, अब ये जिस भी धातु से बनी है तो वो धातु इसमें कितनी लगी है, यानी कि धातु की जो चादर है वो कितनी लगी है, उसका क्षेत्रफल क्या है, वो हमें ज्ञात करना है। तो अब देखिए इसका कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल हम ज्ञात करेंगे। इसके अंदर ऊपर और नीचे दो वृत्त होते हैं क्योंकि ये बेलन के जैसा है। चलिए हम यहाँ से इस चीज से समझते हैं। ये मान लीजिए एक बेलन के जैसा है। अब ये ऊपर से और नीचे से खुला हुआ है, लेकिन हम ये मानते हैं कि ये ऊपर से भी बंद है और नीचे से भी बंद है, दोनों तरफ से बंद है। अब ये जो आकृति है वो बेलन के जैसी है, गोल है, पाइप है, तो ये बेलन हो गया। और बेलन का पृष्ठीय क्षेत्रफल अगर हमें ज्ञात करना है तो उसका सूत्र होता है टू पाई आर एच। अब इसमें क्या होगा कि देखिए, एक तो ये जो पृष्ठ हो गया, ये मान लीजिए ये चादर से बना हुआ है, तो एक तो ये चादर, ये जो क्षेत्रफल है इसका वो हमें निकालना पड़ेगा। एक इसके ऊपर की तरफ अगर इसको बंद करेंगे तो एक वृत्त जैसी चादर का टुकड़ा इसके ऊपर लगाना पड़ेगा, और अगर नीचे से बंद करेंगे तो फिर से एक वृत्त जैसा टुकड़ा हमें चादर का नीचे लगाना होगा। इसका मतलब इसमें तीन चीजें हो गई। एक तो ये बेलन हो गया जो पाइप की तरह गोल है, एक तो इसका क्षेत्रफल, और ऊपर नीचे इसमें दो वृत्त लगेंगे बंद करने के लिए तो उनका क्षेत्रफल प्लस होगा। तो यहाँ पर तीन चीजें हो जाती है हमारे पास में। तो हम ज्ञात करेंगे कि धातु की चादर का क्षेत्रफल। तो सबसे पहले यहां पर लिख देता हूं मैं, धातु की चादर का क्षेत्रफल, चादर का क्षेत्रफल। अब इसका हमें क्षेत्रफल ज्ञात करना है, तो इसमें एक तो आ जाएगा बेलन का वक्र पृष्ठ, एक तो आएगा इसमें बेलन का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, और प्लस हो जाएगा एक वृत्त ऊपर होता है और बेलन के एक वृत्त नीचे होता है, तो अगर दोनों तरफ से बंद करेंगे तो दो इसमें वृत्त के टुकड़े लगाने पड़ेंगे, यानी चादर के टुकड़े वृत्त जैसे, तो उन दोनों वृत्त का क्षेत्रफल भी आएगा। तो हम यहाँ पे लिखेंगे दो वृत्त का, दो वृत्त का क्षेत्रफल।
ये लिखेंगे। अब बेलन का जो वक्र पृष्ठित क्षेत्रफल होता है उसका जो सूत्र होता है वो होता है टू पाई आर एच। तो मैं लिख देता हूं टू पाई आर एच, ये आ जाएगा। और प्लस में दो वृत्त का जो क्षेत्रफल है, अब एक वृत्त का पाई आर स्क्वायर होता है तो दो वृत्त का टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, तो ये आ गया टू पाई आर स्क्वायर. अब ये टू पाई आर एच है तो टू की जगह तो टू आएगा और पाई का मान आएगा बाईस बटे सात, और इसके गुणा में जो आर है, आर यहां पर त्रिज्या है तो आर जो कितनी दी गई है, आर दी गई है सात मीटर दी गई है, तो ये आ जाएगा सात गुणा में ऊंचाई का मतलब एच तीन मीटर, तो ये आ गया तीन, और plus two pi r square है तो टू की जगह टू इंटू में पाई का मान बाईस बटे सात गुणा में आर का मतलब त्रिज्या है उसका स्क्वायर कर देंगे, तो त्रिज्या सात मीटर है तो ये आ गया सात इंटू सात, ये सात का आप स्क्वायर करके लिख सकते हो। चलिए यहां से सात से ये सात कट जाएगा और इस सात से ये सात कट जाएगा, तो गुणा कर लेते हैं। बाईस को तीन से गुणा करेंगे तो बाईस को तीन से गुणा करेंगे तो ये आ जाएंगे हमारे पास में दो गुणा छियासठ आ जाएंगे, बाईस तीन छियासठ होते हैं। और प्लस में यहाँ पर हम बाईस को अगर दो से गुणा करते हैं तो बाईस दूनी चौवालीस और गुणा में आ जाएगा सात। अब आगे फिर से अगर गुणा करते हैं, छियासठ को मैं दो से गुणा कर देता हूं तो छह दूनी बारह और छह दूनी बारह और एक तेरह, यानी कि एक सौ बत्तीस आएगा। और प्लस चौवालीस को सात से गुणा करते हैं तो सात को जब चार से गुणा करेंगे तो अट्ठाईस, और फिर सात को चार से गुणा करेंगे तो अट्ठाईस और दो यहाँ पर हासिल हो जाएगी, तो यानी कि तीन सौ आठ आ जाएगा। अब दोनों को प्लस करते हैं तो दोनों को प्लस करेंगे तो जो क्षेत्रफल आएगा वो आएगा चार सौ चालीस मीटर स्क्वायर, ये आ जाएगा। इसमें कितनी धातु की चादर लगी है उसका क्षेत्रफल होगा चार सौ चालीस मीटर स्क्वायर। तो इतनी धातु की चादर है वो इस बेलनाकार टैंक को बनाने में लगी है। तो मेरे ख्याल से इस प्रश्न का हल आपको कंप्लीट समझ में आ गया होगा। फिर भी इसके बारे में कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर देना। इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.